जय हिंद जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC GD का NOTIFICATION OUT हो चुका है। जैसे कि आप लोग को पता था कि नहीं, इसका पचहत्तर हज़ार या पचासी हज़ार पोस्ट है, तो यह इन्फॉर्मेशन जो थी गलत थी। तो यहाँ टोटल छब्बीस हज़ार पोस्ट का NOTIFICATION आया है, जिसका कि 2024 में भर्ती होने वाला है। तो गाइज इस वीडियो में आपको फुल डिटेल्स बताने वाले हैं, स्टेप बाय स्टेप, बिना वीडियो को स्किप किए हुए पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो गाइज ये आपको इन्फॉर्मेशन पता ही होगा कि इसका जो अप्लाई है 24 से स्टार्ट हो रहा है और 31 दिसंबर तक होगा। और इसका जो एग्ज़ाम शेड्यूल दिया गया था वो एग्ज़ाम शेड्यूल जो है फरवरी चौबीस यानी कि 24 फरवरी से लेकर मार्च तक इसका एग्ज़ाम शेड्यूल दे दिया गया था। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट थिंग है वह सभी स्टूडेंट के लिए है कि पोस्ट कितना है और किस कैटेगरी में कितना पोस्ट दिया गया है। तो आपको यहाँ पोस्ट वाइज फुल डिटेल्स आपको हम बताने वाले हैं। यहाँ एक सेकंड में है कि पे स्केल यहाँ दिया गया, आप पे स्केल यहाँ पे देख सकते हैं। और वैकेंसी की डिटेल्स अगर आप देखना चाहें तो वैकेंसी वैकेंसी का डिटेल्स यहाँ दे दिया गया। यहाँ देखिए आप, अगर आप जिस कैटेगरी से आए आप स्पेशली उस कैटेगरी में जाकर अपना देख सकते हैं कि आपके लिए कितना वैकेंसी आई है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें गर्ल्स बॉयज़ मिलाकर तो छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस पोस्ट है, जिसमें कि बॉयज़ के लिए जो है तेईस हज़ार तीन सौ सैंतालीस पोस्ट जो है यह बॉयज़ के लिए है। और इसमें सत्ताईस सौ निन्यानवे पोस्ट जो है यह गर्ल्स के लिए है। यहाँ सभी फोर्स दे दिया गया है, किस फोर्स में कितना वैकेंसी है यहाँ टोटल दे दिया गया है। जैसे कि अगर आप बीएसएफ की बात करें तो पाँच हज़ार दो सौ इक्कीस पोस्ट है और बीएसएफ में अगर गर्ल्स की बात कर ले तो नौ सौ तिरसठ पोस्ट है। तो आप इस अनुसार पूरा डिटेल्स यहाँ पे देख सकते हैं कि किस फोर्स में कितना पोस्ट दिया गया है। नीचे यहाँ टोटल दे दिया गया है और इसको आप ठीक से देख लेंगे। और नेक्स्ट अगर हम बात करें इसमें इम्पोर्टेंट जो रहने वाला है तो इसका जो मेन है कि आप इसमें इंडियन, इंडिया का होना चाहिए, नेशनलिटी जो है इंडियन होना चाहिए, यह तो आपको पता ही होगा। यहाँ नेक्स्ट जो है इसमें एज लिमिट तो आपको पता होगा अठारह से तेईस साल इसका एज लिमिट है। और यहाँ जो शेड्यूल दे दिया गया है, यानी कि जिस रोज़ फॉर्म आप भर रहे हैं और लास्ट जिस रोज़ तक होने वाला है उस दिन तक आपका एज जो है अठारह साल मिनिमम पूर्ण जाना चाहिए। और नेक्स्ट अगर हम बात करें तो इसमें एज का जो है रिलैक्सेशन भी दिया गया है, यहाँ कैटेगरी वाइज एज का रिलैक्सेशन मिला है। अगर आप एससी या एसटी कैटेगरी से है तो आपको पाँच साल का रिलैक्सेशन दिया गया है। अगर आप ओबीसी से है तीन साल का, अगर आप एक्स सर्विसमैन है उसके बावजूद भी आपको तीन साल का दिया गया है। और नेक्स्ट जो है कुछ स्पेशल है, जिसमें स्पेशली है जिसमें कि मैक्सिमम छूट दिया गया है। देखिए यहाँ यहाँ जो चिल्ड्रन ऑफ फ्रीडम फाइटर है उसके लिए पाँच साल का छूट दिया गया है। और यहाँ पर भी जो उन्नीस सौ चौरासी में जो आया था मैंने गुजरात का कुछ ओबीसी कैटेगरी था, उसमें आठ साल का दिया गया है। और चिल्ड्रन और डिपेंडेंट मैंने कि जो फ्रीडम फाइटर से रिलेटेड है उसे दस साल का यहाँ रिलैक्सेशन मिल रहा है। नेक्स्ट अगर इम्पोर्टेंट थी कि हम बात कर ले तो नेक्स्ट इम्पोर्टेंट है इसमें क्वालिफिकेशन तो आप लोगों को पता होगा टेंथ स्टैंडर्ड, अगर कि कोई भी बोर्ड या यूनिवर्सिटी से अगर आप दसवीं क्लास पास है तो आप इसके लिए एलिजिबल है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं एनसीसी कैंडिडेट, जो भी एनसीसी की कैंडिडेट है तो उसको जो कुछ एक्स्ट्रा नंबर्स दिया जाता है, जैसे कि एनसीसी सर्टिफिकेट के अनुसार NCC certificate A B C grade का होता है, जिसमें कि ए ग्रेड है आपको दो परसेंट एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेगा, बी ग्रेड का है तीन परसेंट एक्स्ट्रा मिलेगा और सी ग्रेड का है तो आपको फाइव परसेंट एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेगा, जो यह एनसीसी स्पेशली एनसीसी कैंडिडेट को दिया जाता है। यह अप्लाई करने का प्रोसेस है। तो नेक्स्ट अगर हम बात कर लें और आपका एप्लीकेशन फ़ी तो आपको पता है सौ रुपये आपका एप्लीकेशन फ़ी लगने वाला है ऑल कैटेगरी। और यहाँ पर जो दिया गया है वोमेन कैंडिडेट एंड एससी हो गया, एसटी हो गया, एक्स सर्विसमैन हो गया, इसके लिए एप्लीकेशन फ़ी नहीं देना है। नेक्स्ट अगर हम बात कर ले और सब्जेक्ट वाइज आपको तो इसका पता होगा इसका एग्जामिनेशन कैसे होने वाला है। तो यहाँ आपका एग्जामिनेशन जो है फोर स्टेज माने कि चार टाइप में होता है, जिसमें कि अस्सी मार्क्स का एग्जाम रहता है, बीस नंबर प्रत्येक क्वेश्चन रहता है, चार भाग में रहता है। पहला जो है जनरल इंटेलिजेंस यानी बीस नंबर का रीजनिंग रहेगा, बीस नंबर का जनरल नॉलेज रहेगा, बीस नंबर का मैथ्स रहेगा, बीस नंबर का जो है आपका हिंदी या इंग्लिश रहेगा। तो टोटल अस्सी नंबर का आपका अस्सी क्वेश्चन रहेगा, जिसमें कि ईच क्वेश्चन टू नंबर का रीच होता है। तो टोटल आपका एक सौ साठ नंबर का एग्जाम होता है, जिसमें आपको कि साठ मिनट का टाइम दिया जाता है। नेक्स्ट अगर हम बात कर लेते हैं तो ये फिजिकल क्राइटेरिया है, आपको फिजिकल क्राइटेरिया पता होना चाहिए। यहाँ जो है फिजिकल क्राइटेरिया इसका है कि जो भी कैंडिडेट इसमें है तो मेल के लिए पाँच किलोमीटर का रनिंग चौबीस मिनट में आपको लगाना पड़ता है, और जो फीमेल है उसको वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर आठ मिनट, आठ से कुछ ज़्यादा मतलब कि सवा आठ मिनट में लगाना पड़ता है एक मेन कैंडिडेट के लिए था। और कुछ स्पेशली रीजन जैसे कि लद्दाख रीजन हो गया, उसके लिए जो है इसका रनिंग रहता है कि मेल के लिए वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर सात मिनट में और गर्ल्स के लिए आठ सौ मीटर की रनिंग पाँच मिनट में, ये इसका क्राइटेरिया रहता है। नेक्स्ट अगर हम बात कर लेते हैं तो यहाँ कुछ फिजिकल स्टैंडर्ड दिया गया है। हाइट जो है आपका मेल के लिए 170 होना चाहिए और फीमेल के लिए 157 होना चाहिए। और इसके साथ साथ कुछ लोगों को इसमें रिलैक्सेशन दिया जाता है हाइट में। और जो भी कैंडिडेट चाहे वो एक्स सर्विसमैन रहे या हाइट या चेस्ट किसी चीज़ में रिलैक्सेशन रहता है तो उसके लिए एक स्पेशल उसको सर्टिफिकेट देना पड़ता है, जिसे हम अनेक्जर सर्टिफिकेट कहते हैं। इसमें एक वीडियो आपको बना के देंगे अनेक्जर क्या होता है, इसका क्या क्या ज़रूरी पड़ता है। और नेक्स्ट अगर चेस्ट की बात कर लेते हैं तो नॉर्मल जो अंडर रिजर्व कैंडिडेट है सभी के लिए चेस्ट जो है 80 सेंटीमीटर होना चाहिए। और मिनिमम एक्सपेंटेशन की बात करें तो फुलाने पर 5 सेंटीमीटर फूलना चाहिए। नेक्स्ट की बात कर लेते हैं तो गर्ल्स के लिए जो है हाइट का कोई रिकमेंडेशन नहीं आता है। और वेट जो है आपका, वेट आपका मिनिमम 50 के जी होना चाहिए वेट। नेक्स्ट अगर हम बात कर लेते हैं तो सबसे मेन गाइस यहाँ पे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट थिंग्स होता है कि पोस्ट प्रेफरेंस जो आप चूज करते हैं तो पोस्ट में आपको देखता है तो जो आप जब फॉर्म आप अप्लाई करेंगे तो वहाँ पोस्ट का प्रेफरेंस आपको मांगा जाएगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि A B C D E F G H तक जो है यह पोस्ट प्रेफरेंस नेम्स है। आप अपने अनुसार जो पोस्ट आपके लाइक में है, जो आपको सबसे अच्छा लगता है, उसका प्रेफरेंस आप फर्स्ट में दे सकते हैं। अगर आप सी आर पी एफ में जाना चाहते हैं तो फर्स्ट चॉइस आप सी आर पी एफ दे सकते हैं, तो वहाँ आपको सी लिखना है। अगर आप आई टी बी पी में जाना चाहते हैं तो फर्स्ट चॉइस में आप I T B P E लिख लिख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो है आपको टोटल पोस्ट का चॉइस करना है, लेकिन जो आपके लिए जिसमें आप जाना चाहते हैं फर्स्ट चॉइस देना चाहते हैं वह आपका कोड है यहाँ ए से एफ तक। नेक्स्ट अगर हम बात कर लेते हैं तो आज आपको हम बताए थे एनेक्जर के बारे में। एनेक्जर काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। आ, अगर आप अभी तक डॉक्यूमेंट्स नहीं बनाए हैं तो शायद ये आशा है कि आप जो है ना एग्ज़ाम का इजी प्रोसेस जो है स्टार्ट होने से पहले, यानी कि जब तक फॉर्म आपका क्लोजिंग होता है तो मेन मेन डॉक्यूमेंट्स जो है वो आप बना लीजिए। जैसे कि कास्ट सर्टिफिकेट हो गया और निवास हो गया, रजिस्टेंस हो गया, कम से कम ये दो सर्टिफिकेट आप बना कर रखिए। और जो ई डब्ल्यू एस से आते हैं वो उसको और इनकम सर्टिफिकेट भी बनाना है, तीनों सर्टिफिकेट बनाना है। ये तीनों सर्टिफिकेट आप बना कर रखिए, क्योंकि अगर क्रूशियल डेट का टाइम आता है तो इसमें जो डॉक्यूमेंट्स देखा जाता है वो एग्ज़ाम ये फॉर्म भरने का डेट जो रहता है लास्ट, उससे पहले तक का देखा जाता है। लेकिन SSC GD का कोई भी डॉक्यूमेंट्स देने पर एक्सेप्ट कर लेता है, इसमें उतना दिक्कत नहीं आता है। लेकिन आपके लिए अगर आप बनाना चाहें तो अभी बना कर रख लीजिएगा तो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। तो क्या क्या डॉक्यूमेंट्स क्या क्या बनाना है इसका हम एक स्पेशली वीडियो आपको बना कर दे देंगे। तो ये आपका मेन इन्फॉर्मेशन थी। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।